हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज हम बात करेंगे आईबीपीएस क्लर्क का जो है प्रीलिम्स का, ठीक है, रिजल्ट को लेकर यहाँ पे बात करेंगे। आप सभी को पता होगा कि IBPS RRB पीओ का जो है रिजल्ट आ चुका था, उसका स्कोर कार्ड जो है कल रिलीज हो चुका है। जैसा कि आपको पता है ट्रेंड में कि आपका जो जब पीओ का जो रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है उसका स्कोर कार्ड आ जाता है ठीक उसके अगले दिन या उसके अगले दिन, ठीक है, मीन्स कि स्कोर कार्ड के एक से दो दिन के बाद ही रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है। अगर कल यानी कि अगर तीस तारीख को अगर ये ऐसा हुआ है, स्कोर कार्ड रिलीज़ हुआ है, तो ये बात मान के चलेंगे कि इकतीस या एक, एक या दो, तो डेफिनेटली दो तारीख तक या दो तारीख से एक दिन पहले ही या दो तारीख तक डेफिनेटली आपको जो है यहाँ पे दो सितंबर तक आपका इसके official website W W W dot I B P S dot in पर आपका रिज़ल्ट देखने को मिलेगा, है ना। और जब भी अगर रिज़ल्ट आने का होगा तो इंटीमेशन पहले ही दे दिया जाता है, मीन्स कि बारह एक बजे के आसपास में कि आपको इसको ऑफिशियल वेबसाइट पे लिखा मिलेगा कि भाई लेट इवनिंग आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर होगा। तो पाँच बजे के बाद, ठीक है, पाँच बजे के बाद, ये नहीं एग्जैक्ट कि पाँच बजा और आपका रिज़ल्ट डिस्प्ले होगा, नहीं, पाँच बजे के बाद मीन्स कि पाँच से लेकर छः बजे तक के बीच में, ठीक है, पाँच से लेकर छः के बीच के किसी भी वक्त आपका जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर वहाँ पे जो है पेज ओपन होगा, जहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर, उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ और कैप्चा डालकर लॉगिन करेंगे, आपका रिजल्ट डिस्प्ले होगा, ठीक है। और स्कोर कार्ड के लिए आपको वन वीक का आपको वेट करना होगा, ठीक है। तो ये रहा। तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट अभी भी होंगे कि स्कोर कार्ड पीओ का आ गया तो हो सकता है उनका पीओ नहीं क्वालिफाई कर पाए हों, या फिर अगर क्वालिफाई भी हो भी गया होगा तो फिर आईबीपीएस क्लर्क के बारे में सोच रहे होंगे क्या इसका कट ऑफ जा सकता है कि इस बार, जैसे कि मैंने बताया था कि भाई पीओ में के बारे में मैंने बताया था कि भाई रिजल्ट जो है उसका जो कट ऑफ होगा हर साल बढ़ता है, एक साल बढ़ता है, एक साल घटता है, एक साल बढ़ता है, एक साल घटता है। तो जैसा कि पीओ का इस बार कट ऑफ हाई देखने को मिला है कंपैरिजन लास्ट ईयर में, तो इस बार क्या हो सकता है कट ऑफ, क्योंकि लास्ट ईयर तो आरआरबी क्लर्क का जो है काफ़ी कट ऑफ हाई गया था, तो इस बार थोड़े कम रहने की उम्मीद है, थोड़े कट ऑफ पिछले बार से थोड़े कम रहने की उम्मीद है। तो मैं यहाँ पे उसके तो दो सितंबर को यहाँ पे देख सकते हैं कि रिजल्ट डिक्लेयर होने की पूरी पूरी संभावना है, जैसा कि स्कोर कार्ड आ चुका है और कट ऑफ इससे कम नहीं जाएगा। तो यहाँ पे बिहार, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल जैसे जितने भी स्टेट हैं उन सारे का मैंने यहाँ पे इस वीडियो में cut off, expected cut off बताने की कोशिश की। I hope कि आप लोग भी इससे सेटिस्फाइड होंगे, सहमत होंगे। अगर नहीं तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद आप अपने स्टेट का कट ऑफ जरूर बताना, अपना मार्क्स जरूर बताना, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे इसके बाद हम देखते हैं कि क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कट ऑफ हर स्टेट का क्या रहने वाला है। लेकिन हाँ, इतना मैं फिर से बता रहा हूँ कि लास्ट ईयर से, ठीक है, लास्ट ईयर से कट ऑफ जो होगा कम रहेगा इस बार, ठीक है, दो या तीन लेकिन कम रहेगा, बात मान के चलेंगे, ठीक है। तो आइए अब कट ऑफ के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं।
नॉर्मलाइजेशन होगा, मैं यहाँ पे लिख ही देता हूँ ताकि आप लोग बाद में कोई भ्रम में ना रहें। आफ्टर ये नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन मार्क्स होगा, ठीक है। ये आफ्टर, ये जो है आफ्टर नॉर्मलाइजेशन मार्क्स हुआ। आपको पता है दो से दो दिन इसके पेपर आठ और चौदह को हुए थे, काफ़ी सारे शिफ्ट हुए थे, तो ऐसे में नॉर्मलाइजेशन बनता ही है, ठीक है। हालांकि कुछ कैंडिडेट का देखिएगा कि नॉर्मलाइजेशन मार्क्स नहीं बढ़ा है ना, जैसे कि हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी रहने पर, हंड्रेड परसेंट जब एक्यूरेसी होता है तो उनका जो होता है क्या बनता है, नॉर्मलाइजेशन बनता है, लेकिन कुछ कैंडिडेट का नहीं बनता है। तो ये तो हम नहीं कह सकते एग्जैक्ट ऐसा होता है कैसे है, ठीक है। वही कुछ कैंडिडेट का है बनता है, तो आप नॉर्मलाइजेशन पर थोड़ा बिलीव कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। आप अच्छा अटेम्प्ट करके आए, आपकी एक्यूरेसी अच्छी है, आप अपने आप पर बिलीव करेंगे कि आपका रिजल्ट होगा। मीन्स कि यहाँ पे अगर जनरल कैटेगरी की बात कर रहे हैं, वो सत्तर से पचहत्तर अगर अटेम्प्ट करके आ रहे हैं, इसके बीच में चाहे वो इकहत्तर किए हों, चाहे वो बहत्तर किए हों, चाहे वो तिहत्तर किए हों, जनरल कैटेगरी वाले वो निश्चिंत रहेंगे, ओबीसी वाले भी निश्चिंत रहेंगे, ठीक है। अगर उन्होंने अड़सठ से लेकर बहत्तर के आसपास में अच्छा अटेम्प्ट किया प्लस एक्यूरेसी बढ़िया रखा है तो उनका कंफर्म होगा रिजल्ट, ठीक, याद रखिएगा। अब आते हैं कि एक्सपेक्ट कर सकते हैं ना, ये एक्सपेक्ट ही तो कर सकते हैं, थोड़ी एक और ये जो है ऑफिशियल कोई डाटा तो है नहीं, लेकिन हाँ इसके इर्द गिर्द ही अगर आप अपने आप को समझ देखते हैं तो आप मेंस की तैयारी में लगेंगे, है ना, क्योंकि समय नहीं बचता है मेंस की तैयारी में आफ्टर रिजल्ट डिक्लेरेशन। तो देखिए बिहार का क्या कट ऑफ रह सकता है। बिहार का जो जनरल कैटेगरी की हम बात करें तो छिहत्तर के आसपास में कट ऑफ रहेगा, ठीक है। आफ्टर नॉर्मलाइजेशन छिहत्तर सतहत्तर के आसपास में रहेगा, ऐसा ही कुछ रेंज। ओबीसी की बात करें सेवेंटी फोर के आसपास में कट ऑफ रहेगा। ईडब्ल्यूएस सिक्सटी नाइन के आसपास में कट ऑफ देखने को बन सकता है। बिहार वाले में अगर हम बात करें एससी और एसटी का तो छियासठ छप्पन के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। आइए छत्तीसगढ़ के बारे में जानेंगे, चौहत्तर के आसपास में जनरल कैटेगरी का रहेगा, ओबीसी सेवेंटी वन के आसपास में, ईडब्ल्यूएस सिक्सटी नाइन और S C S T sixty seven six fifty eight. Gujarat की बात करें तो seventy five general category, OBC seventy two के आसपास में और सिक्सटी नाइन के आसपास में EWS, S C S T sixty four six fifty seven के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। हरियाणा सेवेंटी सिक्स के आसपास में general category, OBC fifty three seventy three और EWS seventy one, S C S T sixty eight fifty eight के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। आइए झारखंड की बात करते हैं। झारखंड में अगर बात करें जनरल कैटेगरी का तो जनरल कैटेगरी सेवेंटी फोर के आसपास में देखने को बनेगा। ओबीसी से seventy one, E W S sixty eight, S C और S T sixty five fifty eight के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। कर्नाटका की बात करते हैं तो जनरल कैटेगरी से सेवेंटी थ्री के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। वहीं OBC sixty nine, E W S sixty six और S C S T sixty two fifty two के आसपास में कट ऑफ देखने को बन सकता है। केरला की बात करें तो सेवेंटी टू के आसपास में जनरल, सेवेंटी के आसपास में OBC, E W S sixty seven, S C S T sixty four, fifty six के आसपास में कट ऑफ देखने को बन सकता है। ठीक, मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में सेवेंटी फोर के आसपास में general category, OBC seventy one, E W S sixty nine, S C S T sixty five, fifty eight के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। Maharashtra seventy two general category, OBC sixty nine और E W S sixty seven, S C S T की बात करें तो सिक्सटी थ्री फिफ्टी सिक्स के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। उड़ीसा की बात करें seventy six, seventy one, OBC, E W S seventy, S C S T sixty seven, fifty seven के आसपास में देखने को बनेगा। Punjab general category seventy five six के आसपास में देखने को बनेगा। O B C seventy two, seventy three के आसपास में, यहाँ पे ई डब्ल्यू एस सेवेंटी के आसपास में, S C S T sixty six, fifty nine के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। अब आते हैं राजस्थान की बात करते हैं। <clears throat> Rajasthan की बात करें तो सेवेंटी सिक्स के आसपास में general category, OBC seventy three, seventy one, E W S sixty eight, sixty के आसपास में आपका एस सी और एस टी देखने को बनेगा। Tamil Nadu seventy one general category, OBC sixty eight, E W S sixty five, S C S T sixty two, fifty six. Telangana general category seventy three, OBC seventy, S T sorry E W S sixty eight, S C S T sixty five, fifty seven के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। Tripura seventy one general category, OBC sixty eight और E W S sixty seven, S C S T sixty three, fifty five के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। उत्तर प्रदेश पे आते हैं तो देखिए यहाँ पे वैकेंसीज काफ़ी कम है, थोड़े कट ऑफ काफ़ी बाकी सब स्टेट से थोड़े कम रहेंगे, कुछ स्टेट को छोड़कर, जैसे कि सेवेंटी वन, सेवेंटी फोर के आसपास में जनरल कैटेगरी, ओबीसी सेवेंटी टू के आसपास में, ई डब्ल्यू एस सेवेंटी के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा, S C S T sixty seven, fifty six के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। Uttarakhand general category seventy four, OBC seventy और E W S sixty eight, S C S T sixty four, sixty five. West Bengal पे आते हैं तो वेस्ट बंगाल जनरल कैटेगरी के सेवेंटी सिक्स के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा, वहीं ओबीसी सेवेंटी, सेवेंटी के आसपास में, ई डब्ल्यू एस सिक्सटी एट और S C S T sixty five, fifty nine के आसपास में। Andhra Pradesh general category seventy three, OBC seventy, sixty nine, E W S, S C S T sixty four, fifty five. Arunachal Pradesh की बात करें general category seventy two, OBC sixty nine, E W S sixty seven, S C S T sixty three, fifty six.
वहीं आते हैं जनरल कैटेगरी सेवेंटी वन, ओबीसी आपका यहाँ पे sixty seven, E W S sixty six, S C S T sixty two sixty five, Himachal Pradesh seventy, general category OBC sixty eight, E W S sixty seven, S C S T sixty three sixty five, Jammu Kashmir seventy के आसपास में general category OBC sixty eight, S E W S sixty seven, E W S C S T sixty two sixty fifty five. तो गाइस कुल मिला के यहाँ पे कुल यहाँ पे जितने भी स्टेट वाइज कट ऑफ थे आप लोग के साथ शेयर किया हूँ। I hope कि यहाँ पे आप लोग भी इससे सेटिस्फाइड होंगे। कुछ कैंडिडेट यहाँ पे सेटिस्फाइड नहीं होंगे, क्यों? क्योंकि उनका अटैम्प्ट कम रहा, रहा है, ठीक है, उनका अटैम्प्ट यहाँ पे कम रहा है, इसके कारण वो सेटिस्फाइड नहीं होंगे, क्योंकि उन्होंने सिक्सटी फोर बनाए होंगे, सिक्सटी सिक्स बनाए होंगे, सिक्सटी फाइव बनाए होंगे, है ना, तो वो सेटिस्फाई नहीं करेंगे। लेकिन हाँ, ये sixty four, sixty six, sixty five वाले ध्यान रखेंगे, इनका नॉर्मलाइजेशन से हो सकता है दो से तीन मार्क्स बढ़ें तो इनका कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। लेकिन जो सिक्सटी वाले हैं, जनरल कैटेगरी की बात करें और ओबीसी की बात करें या एससी की बात करें, ये तो बिल्कुल नहीं आएंगे इस रेंज में। हाँ, एसटी वाले होंगे तो शायद इस रेंज में आएंगे, ये फैक्ट है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फैक्ट बातें हैं। बाकी जो लोग सेवेंटी प्लस करके आ रहे हैं वो निश्चिंत होकर मेंस की तैयारी करेंगे, कोई भी यहाँ पे अपने मन में डाउट नहीं पालेंगे जनरल ओबीसी वाले, ठीक है। गाइस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के बाद अपना कमेंट में ज़रूर अपना जो राय है ज़रूर देना, आपके अनुसार क्या लगता है आपके स्टूडेंट से क्या कट ऑफ जा सकता है, आपने कितना अटेम्प्ट किया है, आपके अकॉर्डिंग कितना कट ऑफ जा सकता है, ठीक। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो नया टॉपिक पे आएंगे, बात करेंगे। Thank you very much.